आप लोगों ने पहले पेपर में पढ़ा होगा कि किस तरह से ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में जो भू राजस्व की व्यवस्थाएँ लागू की गई थी, वे चाहे स्थायी बंदोबस्त की हो, माहलवाड़ी हो या रैयत वाड़ी हो, उन सारी व्यवस्थाओं का जो मूल मकसद था वो ब्रिटिश हितों को पूरा करना था और अधिक से अधिक धन उपार्जन करना था। इस व्यवस्था की वजह से आपने यह भी देखा होगा कि किस तरह से भारतीय किसान नितांत दयनीय और दुर्दशा की स्थिति में पहुँच गए थे। स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान ही कांग्रेस की इस पर पूरी निगाह थी और कांग्रेस ने इसके विषय में आज़ादी से पहले ही सोचना शुरू कर दिया था। उसकी समितियाँ भी आज़ादी से पहले बन गई थी। इसलिए जब भारत को उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिली तो कांग्रेस ने कांग, किसानों की दुर्दशा को सुधारना अपनी प्राथमिकता में शामिल किया। आज़ादी के बाद इसीलिए पहली ही पंचवर्षीय योजना में किसानों और खेती की व्यवस्था में सुधार को प्राथमिकता से शामिल किया गया। कांग्रेस ने और भारत सरकार ने कई ऐसे सुधार किए जिनका मूल उद्देश्य आर्थिक दृष्टि से किसानों को राहत देना और भारतीय अर्थव्यवस्था को समानता की ओर बढ़ाना, कृषि व्यवस्था में विद्यमान खामियों को दूर करना और कृषि संबंधों में मूल एकता और समानता की भावना की स्थापना करना था। इसके लिए कई क्रांतिकारी और दूरगामी कदम उठाए गए, जिनकी हम यहाँ कुछ प्रमुख विशेषताओं के बारे में ज़िक्र करेंगे। जैसे सबसे महत्वपूर्ण बदलाव जो लाया गया कृषि व्यवस्था में, वह था मध्यस्थ वर्ग की समाप्ति। जमींदारी व्यवस्था को भारतीय संविधान में पहले ही समाप्त कर दिया गया था, क्योंकि ये ज़मींदार था जो एक ऐसा बिचौलिया वर्ग था जो किसानों और सरकार के बीच में दलाली के तौर पे भी हम कह सकते हैं, दलाल के रूप में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता था और किसानों के शोषण की मुख्य वजह था। इसलिए पहली और दूसरी योजनाओं की अवधि में ही सरकार ने सबसे ज़्यादा ज़ोर दिया जम, जागीरदार और ज़मींदार जैसे मध्यस्थों को समाप्त करने के लिए। और यह स्पष्ट घोषणा कर दी गई कि किसानों और सरकार के बीच में कोई भी मध्यस्थ नहीं होगा। इसी का परिणाम था कि हिंदुस्तान के अलग अलग राज्यों ने अलग अलग भूमि सुधार एक्ट पारित करके मध्यस्थों के सारे अधिकारों को समाप्त कर दिया। परिणाम स्वरूप एक महत्वपूर्ण समानता और शोषण से मुक्त व्यवस्था की तरफ़ हमारा देश आगे बढ़ा। इसके अलावा भी कई सुधार किए गए कृषि में, जैसे लगान का नियमन कर दिया गया। आप जानते होंगे कि किस तरह से ब्रिटिश काल में किसानों पर लगान की जो दर थी वो चौंतीस प्रतिशत से लेकर पिचहत्तर प्रतिशत थी और पंजाब में तो अस्सी प्रतिशत तक लगान लिया जाता था। इसलिए आज़ाद भारत में सबसे पहले पहली और दूसरी पंचवर्षीय योजना में सिफारिश की गई कि राज्य सरकारें कानून बनाकर लगान की दर पाँचवें हिस्से से अधिक ना रखें। ये बहुत क्रांतिकारी कदम था, क्योंकि हमारे किसान लंबे समय से लगान की अत्यधिक लगान व्यवस्था के शोषण से दबे हुए थे। दूसरी एक और महत्वपूर्ण बात जो सुधार किया गया वह था भूधारण की सुरक्षा, अर्थात सिक्योरिटी ऑफ़ टेन्योर। काश्तकारों की बेदखली रोकने के लिए यह सुरक्षा प्रदान की गई थी ताकि किसानों को आसानी से बेदखल नहीं किया जा सके। दूसरी जो पंचवर्षीय योजना थी उसमें खुद काश्त की परिभाषा तय की गई थी और उसमें कहा गया था कि जो भी भूधारक है, भूस्वामी है, वह इन निम्न चार शर्तों को पूरा करेगा, तभी वह भूधारण की का अधिकार पा सकता है। इसमें एक था कि जो ज़मीन है, जो खेती की ज़मीन है, वह उसकी निजी देख रेख में हो और वह खुद गाँव या उसके पाँच किलोमीटर की परिधि में रहता हो, वह उस पर निजी श्रम करता हो और कृषि में जोखिम उठाने की क्षमता रखता हो। महाराष्ट्र और राजस्थान में पहली और चौथी शर्त को लागू किया गया, असम में दूसरी शर्त को लागू किया गया, लेकिन तीसरी शर्त को कहीं भी लागू नहीं किया गया, अर्थात निजी श्रम को कहीं भी लागू नहीं किया गया। परिणाम स्वरूप यह जो भूधारण की सुरक्षा थी, इसके प्रावधानों का वांछित परिणाम सामने नहीं आया।
एक अन्य सुधार किया गया कि जो काश्तकार हैं उनको अपनी ज़मीन पर स्वामित्व के अधिकार दिए जाएँ। दूसरी पंचवर्षीय योजना में ये प्रावधान किया गया था कि पुनर्ग्रहण न किए जाने वाले क्षेत्रों में काश्तकारों को भूमि का मालिक बना दिया जाए, ताकि उनकी जो दरिद्रता है, उनकी जो सदियों की दुर्दशा है, उससे वे मुक्त हो सकें और ज़मीन पर उनका मालिकाना हक हो जाए। इसके लिए तीन कार्य किए गए। सबसे महत्वपूर्ण काम तो ये किया गया कि सरकार ने काश्तकारों को ज़मीन का मालिक घोषित कर दिया और उनको, उनके मालिकों को किश्तों में मुआवजा दिलाने की व्यवस्था की गई। सरकार ने मुआवजा देकर स्वयं स्वामित्व हासिल किया कई जगह पर और फिर जो ज़मीन सरकार ने ली थी उसे उसने किसानों में वितरित कर दिया। स्वयं सरकार ने भूस्वामियों के अधिकार प्राप्त किए और फिर उन्हें उन अधिकारों को किसानों के साथ स्वयं स्थापित कर लिया ताकि किसान और सरकार के बीच में कोई तीसरा तत्व, तीसरा मध्यस्थ ना रहे। एक अन्य काम किया गया कि जोतों की सीमा बंदी की गई। इसका मकसद था कि असमानता को दूर किया जाए, रोज़गार बढ़ाया जाए, भूमिहीनों में भूमि वितरण किया जाए और भूमि का केंद्रीकरण रोका जाए। इसके लिए जोतों की सीमा बंदी की गई और दूसरी पंचवर्षीय योजना में इस बात पर ज़ोर दिया गया कि जो किसान, जो राज्य कानून बनाएँ वे इस हिसाब से बनाएँ कि वे जोतों की सीमा बंदी तय कर दें। यद्यपि राज्यों ने अपने अपने कानूनों में जोतों की बहुत ऊँची सीमा रखी, जिससे यह कानून ज़्यादा सार्थक नहीं हो पाया। चकबंदी का की व्यवस्था भी सरकार लेके आई। चकबंदी वह व्यवस्था है जिसमें विभिन्न स्थानों पर बिखरे हुए खेत किसान को एक ही जगह पर मिल जाते हैं, लेकिन यह इतना आसान नहीं था। यद्यपि बड़ौदा राज्य में 1920 में ही चकबंदी अधिनियम पारित हो गया था और पहली योजना के साथ राज्यों ने चकबंदी कानून लागू किए ताकि किसानों को कमाई में और फसल में ज़्यादा मुनाफा मिल सके। इसके अलावा सरकार ने कृषि प्रबंध में भी कई सारे सुधार किए। पहली ही योजना में भूमि प्रबंधन पर जोर दिया गया।
समन्वित पोषक तत्व प्रबंधन की व्यवस्था की गई। खाद, रासायनिक खाद और दूसरे खाद, उन पर सब्सिडी देने, रियायत देने की व्यवस्था की गई। कीटनाशकों के संबंध में भी अधिनियम लाया गया और कृषि को पिछड़ी अवस्था से निकाल कर आधुनिक व्यवस्था में लाने के लिए यंत्रीकरण पर ज़ोर दिया गया। और इसी का परिणाम था कि उन्नीस सौ इक्यावन में जहाँ हिंदुस्तान में केवल ट्रैक्टर बन ही नहीं रहे थे, वहीं 2002 और 3 में एक लाख बानवे हज़ार के लगभग ट्रैक्टरों का उत्पादन खुद हमारे देश में हो रहा था। इसी तरह से विद्युत पंप हैं और दूसरे कृषि संबंधी यंत्र हैं, उनका निर्माण धीरे धीरे होने लगा ताकि कृषि व्यवस्था को विकसित किया जा सके, जिसका फ़ायदा किसानों को मिल सके। इसके साथ ही सरकार ने सहकारी खेती को भी बढ़ावा दिया ताकि किसान कम संसाधनों में भी बहुत अच्छी खेती कर सकें। इस प्रकार एक क्रांतिकारी कदम उठाते हुए भारत सरकार ने कृषक समानता और किसानों के उत्थान के लिए कई कदम उठाए। यद्यपि इन भूमि सुधारों में कुछ खामियाँ थी जिनकी वजह से वांछित लाभ प्राप्त नहीं हो सका किसानों को, लेकिन फिर भी आज़ाद भारत के लिए यह एक बड़ी पहल थी, बड़ा कदम था, जब हमने उपनिवेशवादी चोले को कृषि व्यवस्था में उतार फेंका और एक नई कृषि व्यवस्था के साथ नई, नया समाज बनाने की पहल की।